Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं फिर से आपके लिए बहुत ही सुंदर और इजी पैटर्न लाई हूँ। फ्रेंड्स, ये जो डिज़ाइन है ये सिर्फ दो सिलाइयों का डिज़ाइन है और दोनों तरफ से ये एक जैसा बन के आता है। ये देखिए, इधर से भी और फिर इधर से भी देखिए, सेम टू सेम दोनों तरफ से बन के आता है। रिवर्सेबल पैटर्न है, दोनों तरफ से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और हल्का सा ये फ्लेक्सिबल भी रहता है। वैसे फ्रेंड्स, ये जो पैटर्न है ये फोल्डेड पैटर्न है, तो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये छोटे-छोटे से इसके फोल्ड ऐसे बन के आते हैं, तो कैप पर डाल लीजिए, दोनों तरफ से आप कैप यूज़ कर लेंगे। बच्चों की फ़्रॉक पे डाल लीजिए, एज ए बॉर्डर इस्तेमाल कर लीजिए, बहुत सुंदर बन के आएगा और बहुत जल्दी बनेगा। तो फ्रेंड्स, बहुत ईजी डिज़ाइन है, इसी में मैं आपको बता दूंगी। तो इसमें पहले मैं आपको फंदे बता देती हूँ। इसमें फंदे मैंने तेईस लिए हैं। ये जो पैटर्न है ये चार चार के मल्टीपल में चलता है। चार चार के मल्टीपल करके प्लस तीन करेंगे तो आपका जो पैटर्न है आपके प्रोजेक्ट पे इजीली सेटल हो जाएगा। और फ्रेंड्स, इसका आप स्कार्फ भी बना सकते हैं, जैसे थोड़े से फंदे लेके पचास या पचपन फंदे लेके इसका स्कार्फ भी बना सकते हैं, क्योंकि ये दोनों तरफ से इसको ओढ़ा जा सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी राइट साइड है, सीधी साइड है। यहाँ से आप पहली सिलाई से पैटर्न स्टार्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, बहुत इजी है, इसी में आपको बहुत इजीली पता चल जाएगा। तो ध्यान दीजिए, सीधी साइड है, पहली सिलाई है, कैसे करेंगे, तीन फंदे आप इसमें सीधे बुन लीजिए, तीन फंदे सीधे, और धागा अपनी तरफ लाके एक फंदा ऐसे पर्ल वाइज उतार लेंगे। बस यही आपको रिपीट करते जाना है। फिर से धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी साइड लाएंगे, पर्ल वाइज एक फंदा उतार लेंगे। धागा पीछे की ओर करते हुए फिर से तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा पर्ल वाइज ऐसे उतारेंगे, स्लिप करेंगे, फिर से धागा पीछे की ओर, तीन फंदे सीधे। ये आपकी जो पहली सिलाई है सीधी साइड से आपको ऐसे करनी है। यहाँ देखिए, एक दो तीन मैंने सीधे कर लिए, धागा अपनी तरफ उल्टा फंदा ऐसे करके उतारेंगे, एक, दो और ये तीन फंदे सीधे आगे अपनी तरफ धागा लाएंगे, उल्टा फंदा उतार लेंगे ऐसे, और यहाँ पीछे धागा करते हुए जो आपने तीन प्लस किए हैं, फोर फोर के मल्टीपल करके तीन इसमें प्लस किए हैं, तो लास्ट में ये तीन सीधे बुन के आ जाएंगे। ऐसे ही आपको ये सीधी साइड की हर एक रो डालनी है। देखिए ऐसे जैसे मैंने डाली, तीन फंदे सीधे बुनते हुए एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे लाते हुए उल्टा। तो ये पहली फर्स्ट रो यानी कि यहाँ से जब आप फंदे डाल के स्टार्ट करोगे तो इसको सीधी साइड से ऐसे ही स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स अब आते हैं इसकी उल्टी साइड में, रॉन्ग साइड दूसरी सिलाई देखिए कैसे करेंगे, ध्यान दीजिए। यहाँ पे सिर्फ आपको एक फंदा जो है पहले सीधा बुनना है, एक फंदा ही सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और यहाँ पे ये फंदा पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे। पहले पहली सिलाई में हमने क्या किया था, तीन फंदे लगातार सीधे बुनते हुए फिर बाद में हमने फंदा स्लिप किया था। इसमें आपको क्या करना है, एक फंदा पहले सीधा बुनेंगे और फिर पर्ल वाइज फंदा स्लिप करेंगे अपनी तरफ ला, धागा लाते हुए, और फिर आपको वैसे का वैसे ही पैटर्न चलाना है। कैसे, तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, जैसे आपने फर्स्ट रो में बुना था वैसे सेम टू सेम, सिर्फ इसका स्टार्टिंग जो है वो आपको अलग तरह से करना है। स्टार्टिंग में हमने तीन फंदे बुने थे सीधे इधर वाली साइड पे, इधर आपको एक ही फंदा सीधा बुन, बुन के उसके बाद फंदा स्लिप करना है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक फंदा स्लिप, तीन सीधे, एक स्लिप। अब फिर से हमारा आएगा अपनी तरफ धागा करते हुए पर्ल वाइज फंदा स्लिप करना आपको, धागा पीछे की ओर करेंगे और तीन फंदे यहाँ पे सीधे बुन देंगे। अपनी तरफ धागा लाएंगे, ये पर्ल वाइज फंदा स्लिप करेंगे, उधर को धागा ले जाएंगे, तीन फंदे सीधे। देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि कितना इजी पैटर्न है ये, कुछ नहीं करना है आपको, थोड़ा सा आ जाए तो आप इजीली इसको बुन जाएंगे। सेम टू सेम ही सिलाइयाँ हैं, बस थोड़ा सा फ़र्क है। अब लास्ट में देखिए आपके पास एक फंदा यहाँ स्लिप करा हुआ आ जाएगा पर्ल वाइज, और लास्ट में एक फंदा सीधा आ जाएगा जैसे आपने स्टार्टिंग में बुना है। यहाँ से यहाँ से अब आपने एक से स्टार्टिंग की थी, वैसे ही आपके पास एंडिंग में भी एक सीधा आ जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स दूसरी सिलाई मैंने रॉन्ग साइड की कंप्लीट कर ली। देखिए फ्रेंड्स मैंने दो सिलाइयाँ बुन के आपको दिखा दी। इसमें ये दो सिलाइयों का ही पैटर्न है, रो वन सीधी साइड की और रो टू उल्टी साइड की। आपको बस ये दो सिलाइयाँ आगे आगे डालते जाना है और आपका पैटर्न आगे आगे चलता जाएगा। ये बहुत इजी है। आप चाहें तो जेंट्स स्वेटर में फुल में भी जो आप सॉरी हाफ स्वेटर बनाएंगे जिसकी बाजू नहीं होती है, विदाउट बाजू, उसमें भी आप इसको फुल पे भी डाल सकते हैं। जैसे फ्रंट पेज पे डाल लीजिए, पिछला पल्ला आप प्लेन बुन लीजिए, उसमें भी बहुत सुंदर बनेगा।
इजी पैटर्न है, जल्दी जल्दी बन जाएगा, तो आप इसमें जेंट्स स्वेटर में भी लगा सकते हैं। तो मैं फर्स्ट रो थोड़ी सी आपको फिर से रिपीट करके बताऊंगी। देखिए फर्स्ट रो में क्या किया था, सीधी साइड में तीन फंदे हमने स्टार्टिंग में सीधे बुने थे। देखिए ऐसे धागा आगे लाएंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे पर्ल वाइज, सीधे फंदे तीन। देखिए कितना इजी डिज़ाइन है, जेंट्स स्वेटर पे भी इसको आप डाल सकते हैं। और आप अपना चाहे तो फोल्डेड जो कार्डिगन भी बना सकते हैं। देखिए ऐसे ऐसे बुनते जाएंगे। ये मैंने थोड़ी सी रिपीट करके बता दी, तो बहुत इजी है। अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.